तो दिखी यह हमारे सामने question है, तो क्या तरेंगे? Now, differentiating with respect to x, ठीक है? So, यह हमारा क्या हो जाएगा? dy dx of sin square x plus dy dx of cos square y is equal to dy dx of 1, ठीक है? तो इसका क्या हो जाएगा? इसका हमारा differentiation, sin square x का differentiation, देखे, इसमें क्या है कि function हमारा trigonometric भी है और power भी लगी हुए. तो पहते तो क्या हो जाएगा? sin square x का हो जाएगा 2 sin x into sin x का derivative हो जाएगा cos x, तो यहाँ पर multiply हो जाएगा, plus इसमें क्या हो जाएगा? इसमें हमारा पहले हो जाएगा, पहले हो जाएगा minus, अब पहले हो जाएगा 2 cos y, 2 cos y, ठीक है? into, और cos y का क्या हो जाएगा? cos y का हो जाएगा minus sin y, minus sin y, dy upon dx, equal to 0, ठीक है? तो यह हमारा क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा sin 2 x minus, और यह हमारा क्या हो जाएगा? 2 sin y cos y, तो यह हो जाएगा minus 2, minus sin 2 y, dy upon dx, equal to 0, ठीक है? और यह हमारा उस साइट चला जाएगा, तो यह हो जाएगा sin 2 x, equal to sin 2 y, dy upon dx, तो यह हमारा हो जाएगा, dy upon dx हो जाएगा, sin 2 x upon sin 2 y, बस यह हमारा उसा है,